सैनिटरी पैड की सिलाई। हमने पहले से ही पिछले पार्ट में सैनिटरी पैड के लिए दो फ्लैप पीस और तीन होल्डिंग पीस काटे हैं। इस पार्ट में हम देखेंगे कि कैसे सभी पीस को एक साथ सिलें ताकि सैनिटरी पैड बने। इस पार्ट के अंत में आप सैनिटरी पैड के लिए कपड़ों के टुकड़ों को सिल पाएँगे। सबसे पहले आइए हम अमृता सैनिटरी पैड बनाने के लिए क्या औजार और चीज़ें चाहिए इससे वाकिफ़ हो जाएँ। हमें चाहिए कटे हुए कपड़े के पीस, बटन, हाथ सिलाई की सुई, मैचिंग धागा, शियर्स और सिलाई मशीन। हमने पहले से ही दो फ्लैप पीस और तीन होल्डिंग पीस को सैनिटरी पैड के लिए काटा है। अब आइए हम देखें कैसे सारे कटे हुए पीस को एक साथ सैनिटरी पैड बनाने के लिए सिलेंगे। पहले हम दो फ्लैप पीस को एक साथ सिलेंगे। इसके लिए पहले एक फ्लैप पीस को लीजिए, उसके सही साइड ऊपर की तरफ़ रखते हुए। दूसरे फ्लैप पीस को उसके सही साइड नीचे की तरफ़ रखते हुए पहले फ्लैप पीस के ऊपर रखिए। अब एक तरफ़ के बीच के एक बिंदु से सिलाई शुरू कीजिए, पाव इंच की सीम अंतर को सभी तरफ़ छोड़ते हुए। फ्लैप पीस के चारों तरफ़ सिलाई जारी रखिए जब तक आप शुरुआत बिंदु के तीन से चार इंच पहले न पहुँच जाएँ। अब फ्लैप पीस के दोनों तरफ़ एक छोटी सी काट लगाइए जैसे कि दिखाया गया है। एक कोने को पकड़ते हुए कपड़े को अंदर से बाहर पलट दीजिए। सीम को सभी तरफ़ से दबाइए। अब हम चारों तरफ़ एक टॉप स्टिच सीम करेंगे।
सीम के चारों तरफ़ को दबाइए। हमने सैनिटरी पैड के लिए दो फ्लैप पीस की सिलाई को पूरा किया है। अब हम सभी होल्डिंग पीस की सिलाई करेंगे। इसके लिए सबसे पहले सूती कपड़े के दोनों होल्डिंग पीस को सही साइड एक दूसरे की तरफ़ मुँह करते हुए रखिए। अब रिसाव रहित कपड़े को दो होल्डिंग पीस के ऊपर रखिए। होल्डिंग पीस के तीन सतह को पाव इंच सीम अंतर छोड़ते हुए एक साथ सिलिए। अब हम सिर्फ़ तीन तरफ़ सिलाई करेंगे, एक साइड को खुला छोड़ते हुए। अब कपड़े को अंदर से बाहर कीजिए, जैसे कि दिखाया गया है। कपड़े को पलटने के बाद खुली तरफ़ की सिलाई भी कीजिए। अब हम सभी तरफ़ टॉप स्टिच करेंगे। अब हम होल्डिंग पीस को फ्लैप पीस पर जमाएँगे। इसके लिए होल्डिंग पीस को फ्लैप पीस के ऊपर रखिए। दोनों विपरीत तरफ़ सिलाई कीजिए, जैसे कि दिखाया गया है। अब हम होल्डिंग पीस के एक तरफ़ एक बटन को जमाएँगे और दूसरी तरफ़ बटन होल बनाएँगे। इसके लिए होल्डिंग पीस के मध्य पर निशानी लगाइए कपड़े को मोड़ते हुए, जैसे कि दिखाया गया है। बटन होल के लिए आधी इंच निशानी बनाइए। अब शेयर से उस निशानी पे काटिए ताकि बटन होल की सिलाई कर सकें। बटन होल को बटन होल स्टिच के साथ या ब्लैंकेट स्टिच के साथ सिलाई कीजिए।
अब दूसरी तरफ़ एक बटन की सिलाई कीजिए। फ्लैप पीस को मोड़िए और उसे होल्डिंग पीस के अंदर डालिए जैसे कि दिखाया गया है। हमारी सैनिटरी पैड अब तैयार है। इस पाठ में हमने देखा है कि कैसे सैनिटरी पैड बनाने के लिए कपड़ों के टुकड़ों को सिला जाता है। जाने से पहले आइए हम सैनिटरी पैड की सिलाई के मुख्य कदम एक और बार दोहराएँ। कदम एक, दोनों फ्लैप पीस को पाव इंच सीम अंतर छोड़ते हुए और दोनों की सही बाजू को एक दूसरे की तरफ़ मुँह करते हुए सिलाई कीजिए और तीन या चार इंच शुरुआत में छोड़िए ताकि कपड़े को अंदर से बाहर कर पाएँ। कदम दो, सभी तरफ़ एक टॉप स्टिच सीम कीजिए। कदम तीन, पाव इंच सीम अंतर छोड़ते हुए होल्डिंग पीस के तीन सतह की एक साथ सिलाई कीजिए और एक तरफ़ खुला छोड़ दीजिए। कदम चार, कपड़े को पलटते हुए खुली तरफ़ की सिलाई भी कीजिए। कदम पाँच, होल्डिंग पीस के सभी तरफ़ टॉप स्टिच कीजिए। कदम छः, होल्डिंग पीस को फ्लैप पीस के साथ जमाइए और विपरीत तरफ़ सिलाई कीजिए। कदम सात, होल्डिंग पीस के एक तरफ़ बटन को जमाइए और दूसरी तरफ़ बटन होल बनाइए। इसके साथ हम इस पार्ट के आखिर में पहुँच चुके हैं।